नमस्कार, सच का सामना में आपका स्वागत है और मैं हूं आपका दोस्त आरवी ठाकुर रियासी से। दोस्तों, जैसे आप सबको पता है कि पंचायती इलेक्शन का माहौल गरमाया हुआ है। ऐसे में आज हमारे साथ चर्चा करने के लिए मौजूद हैं आघार बल्लियां विजयपुर पंचायत की सरपंच की कैंडिडेट अंजूषा शर्मा। आइए करते हैं उनसे चर्चा। वो बेसिकली सिंगर भी हैं। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत एक छोटे से मंच से की थी और आज वो एक बहुत बड़े प्लेटफॉर्म तक पहुंची हैं। इसके साथ ही उन्होंने अभी जो इलेक्शन है, सरपंच के उम्मीदवार के तौर पे उन्होंने अपना फार्म भरा हुआ है और आज हम उन्हीं से बात करेंगे और जानेंगे उनसे कि वो अपने वार्ड की, अपनी पंचायत की डेवलपमेंट के लिए क्या-क्या करेंगी। अंजूषा जी, आपका स्वागत है हमारे चैनल में।
Thank you so much जी। मैं आप सभी श्रोताओं का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। बहुत अच्छा लगा, thank you.
अंजूषा जी, आप पहली बार पॉलिटिक्स में उतर रही हैं, कैसा लग रहा है?
जी, ये जो सवाल है कि मैं पहली बार पॉलिटिक्स में उतर रही हूँ, एक्चुअली मुझे अभी तक फील नहीं हो रहा कि मैं पॉलिटिक्स में उतर रही हूँ, क्योंकि पॉलिटिक्स तब हो सकती थी जब हमारा ये जो पंचायत का इलेक्शन है वो पार्टी वाइज होता। तो बेसिकली ये ओपन इलेक्शन है, किसी पार्टी का इलेक्शन नहीं है और इसमें अगर मैं उतरी हूँ तो सिर्फ मैं हमारी पंचायत की सेवा करने के लिए उतरी हूँ। तो एज अ पॉलिटिशियन तो अभी कुछ ऐसा विचार नहीं है।
लोग अक्सर ये सोचकर वोट देते हैं कि आने वाले पंच सरपंच जो हैं वो उनकी समस्याओं का समाधान करेंगे, लेकिन लोगों का कहना है कि जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट से जो भी स्कीमें इशू होती हैं वो ज़मीनी स्तर पर लोगों तक नहीं पहुंचती हैं। ऐसे में आप क्या करेंगे?
जी देखिए, ये बिल्कुल सही है कि कुछ लोग जो कहते हैं और कहीं ना कहीं आग, धुआं वहीं उठता है जहां आग होती है, तो अगर ऐसी कोई बात है कि नहीं पहुंचती हैं तो ज़रूर ऐसा होता होगा। पर यहाँ पर लोग जहां गलती करते हैं वो करते हैं अपना उम्मीदवार सही चुनने में, और अगर उन्होंने अपना उम्मीदवार सही चुना हो तो, क्योंकि जब इलेक्शंस चल रही हैं, जैसे अभी हमारे यहाँ इलेक्शंस हैं, तो जब इलेक्शन चलती है तो आपके सामने आपके सभी उम्मीदवार क्लियरली आपको विजिबल होते हैं और आप कहीं ना कहीं ये जानते भी हैं कि कौन सा उम्मीदवार इस पद के लिए लायक है। लेकिन फिर भी क्योंकि पॉलिटिक्स है और पॉलिटिक्स लोग खेलते हैं, तो उस चक्कर में जो है हम लोग वोट इधर-उधर कर देते हैं और गलतियां हमारी अपनी होती हैं और बाद में जो है हमें उसका सामना करना पड़ता है परेशानियों का। तो मुझे लगता है अगर उम्मीदवार पब्लिकली अगर अच्छे से आप सोच समझ के उम्मीदवार का चुनाव करें तो ये प्रॉब्लम्स मुझे नहीं लगता कि आनी चाहिए, ये दिक्कतें नहीं आनी चाहिए।
मेरा आपसे अगला सवाल है कि लोग आपको ही वोट क्यों करें? जैसे कि उनके पास और भी बड़े सारे ऑप्शंस हैं। यही जानना चाहते हैं हम कि लोग आपको ही वोट और सपोर्ट क्यों करें?
जी देखिए, मैं बाकी उम्मीदवारों के बारे में कुछ नहीं कहना चाहती क्योंकि मैं आ, उनके बारे में कुछ कहूँ ये मुझे नहीं लगता कि मेरे लिए सूटेबल है क्योंकि मैं खुद एक कैंडिडेट हूँ। ये देखना है पब्लिक ने कि आपको कौन सा कैंडिडेट सही लगता है। और जहाँ तक मैं अपनी बात करूँ कि मुझे क्यों चुनना चाहिए, इसके मैं बहुत सारे आ, मैं बातें लोगों के सामने अपने विचार रख चुकी हूँ। देखिए, सबसे पहले मैं आर्टिस्टिक लाइन से बिलोंग करती हूँ। हमारे बहुत सारे लोगों के साथ इस तरह की पहचान होती है, बहुत सारे उस तरह के रिलेशंस लोगों के साथ होते हैं, जान पहचान होती है, जिसकी वजह से हम बिना किसी ऑथराइजेशन के भी डेवलपमेंट करवाते हैं। हम बहुत सारे लोगों की हेल्प वैसे भी करते हैं। अगर आप मुझे पूछे तो बहुत सारे लोग मुझे कॉल पे ही कहते हैं ये काम है तो आप करवा दीजिए, वो काम है तो करवा दीजिए। तो जब एक ऑथराइजन ऑथराइजेशन मिल जाती है कि when you are a sarpanch, तो आपके पास एक ऑथराइज्ड आइडेंटिटी है कि आप उसके थ्रू काम करवा सकते हैं। लेकिन जो मेरी जान पहचान है एज एन आर्टिस्ट और जो लोग मुझे प्यार करते हैं, इज्जत करते हैं, जो मुझे ना नहीं कहेंगे अगर कभी मैं उनके लिए सामने अपनी पंचायत का कोई प्रपोजल लेके जाती हूँ, तो इतनी जान पहचान है कि हम बड़ी से बड़ी अथॉरिटी के साथ मैं जा, जाके जो है डायरेक्ट बात कर सकती हूँ और मुझे वोट दें क्योंकि महिला उम्मीदवार की सीट है ये, एक लेडीज़ सीट है, तो आप ये देखें कि कौन महिला अपने बल पर, अपने बलबूते पर खड़ी है, ना कि किसी के सहारे पर खड़ी है, तो वो आप सोच समझ के वोट दें।
जैसे अभी आपने कहा कि आप आर्टिस्ट हैं, आप एक कामयाब गायिका हैं, आपको ऐसा लगता है कि इस इलेक्शन में आपको इससे फ़ायदा मिलने वाला है?
जी, गायिका के तौर पर मैं अगर कहूँगी कि हाँ भाई मेरे जो सपोर्टर्स हैं, वो फैंस हैं, जो वो मुझे सपोर्ट करेंगे, देखिए ऐसा नहीं होता है क्योंकि सपोर्टर्स मेरे पूरे देश में बहुत मुझे लोग प्यार करते हैं, जम्मू में, जम्मू कश्मीर के बहुत लोग प्यार करते हैं, लेकिन यहाँ पर सिर्फ पंचायत की बात है जिनकी मैं अपनी बेटी हूँ, जो मेरा अपना गाँव है, वहाँ पे मैं कहूँगी कि प्राथमिकता मैं बिल्कुल नहीं चाहूँगी कि आप मुझे इस वजह से प्राथमिकता दें कि मैं एक आर्टिस्ट हूँ या मेरी, मुझे लोग प्यार करते हैं या मुझे सपोर्ट करते हैं या मेरी फ़ैन फॉलोइंग है, एज सिंपल एज that. ये जो चीज़ें हैं इसको प्राथमिकता बिल्कुल ना दें। आप इस समय के लिए जब तक मैं इलेक्शन में हूँ, आठ तारीख को हमारे इलेक्शन हैं, तब तक आप भूल जाएं कि मैं एक आर्टिस्ट हूँ। तब तक आप ये याद रखें कि एक आर्टिस्ट होने के नाते मेरी जान पहचान है जो मैं पंचायत में इस्तेमाल कर सकी सकती हूँ, हम बहुत सारी डेवलपमेंट करवा सकते हैं। पर एक आर्टिस्ट होने की ये मत सोचिए कि एक सिंगर है जी हमने इसको वोट देना है। आप ये सोचिए कि मैं एक अगर आपके हिसाब से एक लायक उम्मीदवार हूँ, जो हमारे उम्मीदवार हैं उनके बीच में से अगर मैं डिज़र्व करती हूँ तब मुझे आप वोट दें।
ऐसे कौन से खास मुद्दे हैं जिनको लेकर आप इलेक्शन लड़ रही हैं?
जी देखिए, मुद्दा सबसे पहला है कि युवाओं को एक मौका ज़रूर मिलना चाहिए, क्योंकि अ, हम ये नहीं, हमारा जो एक मेन इलेक्शन का हमने जो एक अ, बनाया है, एक स्लोगन बनाया है, उसमें हम कहते हैं कि बुज़ुर्गों की समझदारी को हम लेके साथ चलें। तो हम कहते हैं कि बुज़ुर्गों की समझदारी, सर्व समाज की सोच, महिलाओं की भागीदारी, युवाओं का जोश। तो हम ये सब चीज़ें लेके चल रहे हैं। हम लेडीज़ को लेके चल रहे हैं, साथ में महिलाओं को, हम युवाओं को लेके चल रहे हैं। बुज़ुर्गों की समझदारी है, जो उनके, उनका जो परिपक्वता है, उनकी जो एक मैं कहूँगी जो बड़प्पन है और जो उन लोगों को लाइफ का एक्सपीरियंस है, उस चीज़ को हम लेके चल रहे हैं, क्योंकि वो चीज़ हमें बुज़ुर्गों से ही मिल सकती है, युवाओं से हमें जोश मिल सकता है। और मेरा है कि शिक्षा को लेकर हम का, काम कर सकते हैं, पंचायत में हम जो हेल्थ को लेके जो चीज़ें हैं, उसके बाद बहुत सारी डेवलपमेंट जो है मैं करवाना चाहती हूँ अपनी पंचायत में, क्योंकि मुझे पता है, मैं इस चीज़ का दावा करती हूँ कि मैं करवा सकती हूँ। मेरे उस तरह से लिंक्स हैं कि मुझे ज़्यादा दौड़ भाग करने की ज़रूरत नहीं है। मुझे पता है कि मुझे एग्जैक्टली किसके पास जाना है, किस काम के लिए, इतनी मैं नॉलेज रखती हूँ। और मैं चाहती हूँ कि हम, अगर आप सब अ, मुझे सपोर्ट करते हैं, मौका देते हैं, तो मैं चाहती हूँ कि हम अपनी पंचायत का नक्शा बदलें, हम उसको डिजिटलाइज करें, हम पंचायत को एक बिल्कुल ही नया रूप दें। और मैं चाहती हूँ कि कम से कम एक बार अ, पंचायत में सबको पता चले कि सरपंच का काम होता क्या है। सरपंच का काम सिर्फ जि'यां साढ़े आखदे डंगे बनाने का काम, बेसिकली सिर्फ इतना काम नहीं होता है हमारे यहाँ। सरपंच की बहुत सारी पावर्स हैं और कुछ पावर्स ऐसी हैं जो सरपंच की नहीं भी हैं और उनको भी खींच के लाया जा सकता है, वो सरपंच के टैलेंट पे डिपेंड करता है। तो मुझे लगता है कि मैं जो काम सरपंच का है वो तो करवाएंगे ही करवाएंगे, उसके अलावा भी बहुत सारा काम हम जो है ला सकते हैं पंचायत के लिए। महिलाओं के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं, छोटे मोटे रोज़गार हैं जो हम करवा सकते हैं, जो हमारी महिलाएं घर में बैठी होती हैं और उनके पास कोई काम नहीं है, तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो पंचायत के थ्रू महिलाओं को रोज़गार मिल सकता है, युवाएं युवाओं को रोज़गार मिल सकता है जो अनएम्प्लॉयड हैं। क्योंकि मेरी सोच ये है कि सरपंच सिर्फ काम नहीं करेगा, पंच भी काम करेंगे, नायब सरपंच काम करेंगे, सबके बीच में पावर प्रॉपरली डिवाइड होगी, इक्वली डिवाइड होगी और उसके बीच हमारे यंगस्टर्स हैं वो भी काम करेंगे। सबको एक लगेगा कि हम सब जो है पंचायत के लिए, डेवलपमेंट के लिए काम कर रहे हैं, not only सरपंच। सरपंच के सिर पे चीज़ें नहीं चलेंगी, सब सबका जो है भागीदारी सबकी होगी।
अंजूषा जी, जैसे कि अ, आघार विजयपुर पंचायत जो है, इसमें कुल चार कैंडिडेट खड़े हैं, सरपंच के जो चार कैंडिडेट खड़े हैं। मुझे आपको ऐसा क्यों लगता है कि आप उन तीनों में से आप बेहतर हो?
जी, मैं इसका जवाब दे चुकी हूँ आपको कि मैं किसी के बारे में नहीं कहूँगी कि वो सही नहीं है, क्योंकि ये जनता की राय है। हम किसी को भी प्रेशराइज़ नहीं कर सकते, हम किसी को भी इन्फ्लुएंस नहीं कर सकते, क्योंकि आज के ज़माने में हर कोई समझदार है। वोटर बहुत समझदार है, वोटर जानता है कि जब उसके पास कोई वोट मांगने आता है तो वो आपको फ्लैटर करने की कोशिश कर रहा है, कैंडिडेट आपको बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर रहा है, या वो जेन्युइनली आपसे वोट मांग रहा है, जेन्युइनली अपने विचार रख रहा है। तो मुझे लगता है वोटर, चाहे वो किसी भी उम्र का है, वो आज बहुत ज़्यादा समझदार है और आपने अपनी समझदारी से, अपनी सूझबूझ से देखना है। किसी के प्रेशर में आके वोट मत दीजिए, वोट आपका अधिकार है। सोच समझ के वोट दीजिए कि कौन सा कैंडिडेट आपका काम करवा सकता है। हमारे चार कैंडिडेट हैं और विजयपुर और अघार बलियाँ, ये दो गाँवों को मिलके हमारी पंचायत बनती है, जिसमें नवाबाद भी आता है जो विजयपुर से सटा हुआ है। और देखिए, हमारे विजयपुर से तो सबने डिसाइड करके, म्यूचुअली डिसाइड करके हमने मीटिंग्स की थी और म्यूचुअली हमारा एक कैंडिडेट डिसाइड हुआ था जो कि मैं हूँ। अघार से तीन कैंडिडेट्स हैं हमारे बीच। तो देखिए, मैं ये नहीं कहती कि अघार वाले सही नहीं है, विजयपुर वाले सही हैं, लेकिन अगर सही कैंडिडेट है तो विजयपुर को भी बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है, अघार वालों को भी ये देखने की ज़रूरत नहीं है कि भाई विजयपुर में पंचायत सरपंची चली जाएगी तो हमारा नुकसान हो जाएगा, क्योंकि सरपंच विजयपुर और अघार दोनों का है। तो ये बिल्कुल ना सोचें। और कैंडिडेट आपका अगर सही नहीं है, मैं विजयपुर वालों को भी ये बात कहना चाहूँगी, चाहे आप, क्योंकि मैं आप लोगों की अपनी बेटी हूँ, मैं अघार की भी अपनी बेटी हूँ, लेकिन विजयपुर वालों को भी अगर ये चीज़ कहीं भी लगती है कि हमारा कैंडिडेट सही नहीं है जो विजयपुर से है, तो आप ज़रूर जहाँ चाहे वोट दें। लेकिन अगर आपने कैंडिडेट खुद एक कैंडिडेट खड़ा किया है, विश्वास दिलाकर कि हम विजयपुर वासी जो हैं एक ही कैंडिडेट को सपोर्ट करेंगे, तो मुझे लगता है कि अपने वर्ड्स को वैल्यू करना हर किसी को आना चाहिए। और हमसे, हम वही आशा करते हैं कि विजयपुर वासी और अघार वासी इस चीज़ को समझेंगे कि जो कैंडिडेट डिज़र्व करता है उसको आप ज़रूर जिताएँ, क्योंकि मैं अपनी जीत के लिए काम नहीं कर रही हूँ, मैं यहाँ आप लोगों की जीत के लिए काम कर रही हूँ।
अंत में आप हमारे चैनल के माध्यम से अपने वार्ड के, अपनी पंचायत के लोगों को से क्या अपील करना चाहती हैं?
जी, मैं यही अपील करना चाहूँगी कि महिला उम्मीदवार की सीट है। यहाँ पर मैं आपको बार बार ये बात कह रही हूँ कि किसी के पेरेंट्स, जैसे कि मेरे फादर साहब मेरी जगह जाके काम नहीं करवा सकते, किसी के हस्बैंड, किसी के पतिदेव किसी की जगह काम नहीं करवा सकते, किसी के भाई किसी के साथ जाके काम नहीं करवा सकते। महिला उम्मीदवार की सीट है, इस चीज़ को आप क्लियरली समझने की कोशिश कीजिए। अगर आपको कोई ये कहता है कि भाई आ, मेरी वाइफ है, काम मैं करवाऊँगा, वो चीज़ सिर्फ आठ तारीख तक है, क्योंकि उन्होंने वोट लेने हैं बेसिकली। तो ये चीज़ आप समझें, इस चीज़ को समझने का प्रयास करें कि पाँच साल एक बहुत बड़ा टाइम होता है। पाँच साल कोई छोटी मोटी बात नहीं है कि दो चार महीने बस काम करवाना है, नहीं होगा तो कोई बात नहीं, चेंज कर लेंगे। पाँच साल अगर आप किसी को दे देंगे उसके बाद आप उसको बदल नहीं सकते हैं। तो आप कैपेबिलिटी और कंपैटिबिलिटी और टैलेंट जो आपको देखना है, जो आपको क्षमता देखनी है कैंडिडेट की, वो आप लेडी में देखें, लेडी को देखें कि वो अपनी बात किस तरह से रखती हैं, वो क्या उनका विजन है, वो क्या सोचती हैं, ना कि उनकी फैमिली वाले क्या सोचते हैं, उनके साथ कितने लोग चल रहे हैं। मैं अगर अकेली चलती हूँ और अगर मैं अकेली बात करती हूँ तो मुझे ही करनी चाहिए क्योंकि मैं कैंडिडेट हूँ। किसी का मेरे साथ बोलना बनता नहीं है। मैं चार इंटरव्यू में लोगों को बिठा दूंगी, साथ में बोलूँगी आप बोलो, कोई नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि ऑथेंटिक फाइट जो चीज़ है वो ये है कि मैं मैं एक कैंडिडेट हूँ। और बाकी कैंडिडेट से भी मेरी यही गुजारिश है, अगर वो मुझे सुन रहे हैं, कि अपना विजन आप ज़रूर लोगों के सामने रखें और अपनी फैमिली वाले जो जो लोगों की फैमिली जो है आगे आ रही हैं कि हाँ भाई हम करवाएंगे, हम करवाएंगे, ये चीज़ बिल्कुल ही आप इसमें जो है अपनी आईज़ को ओपन करके जो है ध्यान से इस चीज़ को समझें कि कैंडिडेट महिला है, काम महिला करवाएगी। किसी भी ऑफिस में अगर काम सरपंच का होगा तो लेडी को बुलाया जाएगा, उसके हस्बैंड, उसके फादर, उसके ब्रदर नहीं जा पाएंगे। इस चीज़ को प्लीज़ क्लियर कीजिए। इस पॉलिटिक्स को पॉलिटिक्स की तरह गंदा मत बनाइए, अपनी सोच समझ के साथ वोट दीजिए। किसी का प्रेशर, किसी कोई आपको कुछ कह रहा है ये मत सुनिए। आप अपना वोट है, आपका अधिकार है, आपको जो कैंडिडेट सही लगता है आप उसे वोट दें। बाकी मैं बताना चाहूँगी कि हमारा चुनाव निशान, जो मेरा चुनाव निशान है सरपंच कैंडिडेट का, वो है ट्रैक्टर। तो अगर आप लोगों को लगता है कि मैं आपकी एक अच्छी उम्मीदवार बन सकती हूँ, क्योंकि आ, मेरा ये है कि मैं सबको साथ में लेके चलूँ और जैसा कि हमें हर एक चीज़ सोचनी चाहिए, और अगर आप लोग विजयी बनाते हैं तो आप खुद देखेंगे विजिबल डिफरेंस पंचायत में क्या आ सकता है। और मैं इस चीज़ का दावा करती हूँ, और मैं अगर पब्लिकली ये चीज़ मीडिया के साथ कह रही हूँ तो मतलब मैं कल को झूठी पड़ सकती हूँ अगर मैं ऐसी कोई चीज़ ना करूँ जो मैं कह रही हूँ। इसलिए मैं बहुत पर्टिकुलर चीज़ें बोल रही हूँ कि मुझे पता है मैं क्या कर सकती हूँ। और आ, लेकिन मैं यही चाहूँगी कि आप प्लीज़ कैंडिडेट देख के वोट दें, आ, ये ना सोचें कि कौन आज क्या कह रहा है, कल क्या कह रहा है। पॉलिटिक्स है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, पर अपना दिमाग साफ़ सुथरा रख के सोचें, क्योंकि आज तो बहुत सारी चीज़ें हो जाएंगी, बहुत सारी चीज़ें वोट लेने के लिए कही जाएंगी, की जाएंगी, लेकिन आठ तारीख के बाद क्या होगा वो आप भी जानते हैं, मैं भी जानती हूँ। तो कैंडिडेट आप सोच समझ के वोट दें, हम नहीं कहेंगे कि आप हमें वोट दें, पर आप प्लीज़ सोचें, क्योंकि यहाँ पर मेरी बात नहीं है, यहाँ पंचायत की बात है। पंचायत के बारे में आप ज़रूर सोचें।
धन्यवाद। ये थी अंजूषा शर्मा, जो आघार विजयपुर पंचायत से सरपंच की कैंडिडेट है। इन्होंने बताया कि ये आगे चल के कैसे कैसे काम करवाएंगी और बड़े ही पॉजिटिव तरीके से इन्होंने समझाया सबको। कैमरामैन कुलदीप के साथ मैं आरवी ठाकुर, रियासी से।